इर्फान खान के बेटे बाबिल खान ने जीता सभी का दिल स्टार किट्स को अनफॉलो करने पर दिया कुछ इस तरह जवाब आखर क्या कहना है बाबिल खान का आईए जानते है साच 2020 बॉलिवुड को कई शौक दे कर गया है इर्फान खान, रिशी कपूर और अब सुशान सिंग राचपूत सुशान के निधन के बाद तो बॉलिवुड में नेपोटिजम की डिबेट को भी गरम कर दिया है अब सोशल मीडिया पर इस नेपोटिजम की टिबेट में इर्फान खान के बेटे बाबल खान को भी शामिल कर लिया गया है एक यूजर ने सोशल मीडिया पर इर्फान खान के बेटे से मांग की है कि वो किसी भी स्टार किट को फॉलो ना करे उन्होंने नेपोटिजम के नाम पर बाबिल से ऐसा करने की अपील की है यूजर ने बाबिल से कहा है कि स्टार किज्स को अनफॉलो करना होगा पबलिक ने ही इन्हें फेमिस बनाया है लेकिन अब समय आ गया है कि हम नेपोटिजम के खिलाफ आवाज बुलंद करे अब यूजर के इस सवाल पर बाबिल ने प्रतिक्रिया दी है वो कहते है आपको इस बात का हैसास है कि एक स्टार केट पर क्या प्रेशर होता है नेपोटिजम को लेकर आपके गुसे को मैं समच सकता हूँ लेकिन सिक्के के दो पहलू होते है बाबिल के इस जवाब से यूजर संतुष नहीं हुए उन्होंने इस पर दुबारा रियक्ट करते वे लखा मैं स्टार किट्स के खिलाफ नहीं हूँ लेकिन किसी दूसरे का हाग आप इनहें दे देंगे तो ये गलत है अगर प्रोडक्शन हाउस ऐसा काम करेंगे तो ये लोग कहा जाएंगे मैं नियाए के लिए यहाँ हूँ और करन जोहर को इस इंडस्ट्री से निकलवाना चाहता हूँ वेलेस यूजर की अपील पर बाबिल ने दिल जीतने वाला जवाब दिया है उन्होंने खुब महनत करने की बात कही है वो लिखते है मैं तो यही उमीद करता हूँ कि मैं अपने करियर में इतनी महनत करूँ कि मेरी पोफॉर्मेंस देख आपका दिल खुश हो जाए और मेरी जोर्नी में कुछ भी अनफेर ना लगे बता दे कि इर्फान खान के बेटे के इस स्वीट रिपलाई से सोशल मीडिया पर बाबल की खुब तारीफ हो रही है हर कोई इर्फान के बेटे की समझदारी से इंप्रेस्ट है निपोटिजम पर बाबल का जवाब इस समय सभी का दिल जीत रहा है आप भी हमें बताए बाबल के इस जवाब से क्या आप सहमत है पोस्ट करिए अपने कमेंज आप दो लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब तो बॉलिवर्ड नाव और फेस्बुक, इंस्टिग्राम और यूट्यूब